Hey what is up guys, this is Adarsh from TechyMek और आज की इस वीडियो में मैं अनबॉक्स करने जा रहा हूँ एक माइक्रोफोन को, जो कि है एक बजट माइक्रोफोन। अगर आप बजट माइक्रोफोन ढूंढ रहे हैं तो ये वीडियो है आपके लिए। ये वीडियो आप एंड तक देखते रहिए और ये काफ़ी बड़े अमेज़न के पैकेज में आता है क्योंकि एक कॉम्बो है माइक्रोफोन का। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं हमको क्या मिलता है। तो यहाँ पर हमें हमारी माइक्रोफोन जो है वो देखने को मिल जाती है और एक पॉप शील्ड यानी कि पॉप फिल्टर और यहाँ पर एक बूम आर्म जो है आपको देखने को मिल जाती है। तो ये यहाँ पर TechBlaze की तरफ से आती है। तो अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं माइक्रोफोन और ये किट, तो इसका लिंक जो है वो आपको मिल जाएगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। तो कुछ इस टाइप की यहाँ पे पॉप शील्ड आपको देखने को मिल जाती है। फिर आपको यहाँ पे माइक्रोफोन का बॉक्स मिल जाएगा। तो उसी के साथ यहाँ पे आपको जो है एक माइक्रोफोन स्टैंड या फिर आप इसको बूम आर्म भी बोल सकते हैं, वो देखने को मिल जाएगा। तो चलिए हम इन चीज़ों को निकालते हैं एक एक करके और देखते हैं आपको इसकी क्वालिटी जो है वो कैसी मिलती है। तो यहाँ पे आपको एक टेबल क्लैंप मिलेगा इसके साथ में, जिसको आप यूज़ कर सकते हैं इसको इंस्टॉल करते टाइम पे। तो आगे वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि आपको इसको कैसे असेंबल करना है। फिर आपको यहाँ पे आपका मेन स्टैंड मिल जाएगा जिसकी क्वालिटी जो है वो काफ़ी अच्छी है और उसी के साथ आपको यहाँ पे एक एक्स्ट्रा होल्डर मिलेगा जिसमें आप डायनामिक माइक्रोफोन या फिर कोई भी माइक्रोफोन को जो है वो होल्ड कर सकते हैं। और यहाँ पे काफ़ी अच्छी चीज़ है कि इसके साथ में आपको फ्री मिलता है। और यहाँ पे आपका जो स्टैंड है वो कुछ इस टाइप का आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको स्प्रिंग मिलते हैं इसमें चार, और आप इसको यहाँ पे लूज़ करके जो है वो पोजीशन को चेंज कर सकते हैं कुछ इस टाइप से। यहाँ पे आपको इसके अलग अलग एडजस्टमेंट पॉइंट्स जो हैं वो देखने को मिल जाते हैं, जिससे आप इसको टिल्ट और यहाँ पे पैन कर सकते हैं अलग अलग डायरेक्शंस में। तो हम बात करें यहाँ पे इसकी पॉप शील्ड या फिर पॉप फिल्टर की, तो यहाँ पे कुछ इस टाइप की पैकेजिंग में आपको देखने को मिल जाता है। काफ़ी एवरेज क्वालिटी का पॉप फिल्टर आपको देखने को मिल जाता है, आपको कोई भी इशू नहीं होगा इसको यूज़ करते टाइम पे। और ये काफ़ी आपकी पॉपिंग पीस को जो है वो कंट्रोल कर लेता है, कुछ इस टाइप की आवाज़ आपको नहीं मिलेगी। अब हम बात करते हैं यहाँ पे हमारे माइक्रोफोन की। तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का माइक्रोफोन का बॉक्स आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको एक यूज़र मैनुअल मिल जाएगी, इसको रखते हैं साइड में। फिर आपको यहाँ पे X L R to three point five M M की एक केबल मिल जाएगी, यहाँ पे एक्स एल आर केबल। और फिर इसके बाद यहाँ पे आपको मिल जाएगा इसका पॉप फिल्टर। तो कुछ इस टाइप का पॉप फिल्टर आपको देखने को मिल जाता है, इसको बेंड स्क्रीन भी आप बोल सकते हैं। इसको रखते हैं साइड में। फिर आपको यहाँ पे शॉक माउंट मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे काफ़ी एवरेज क्वालिटी का शॉक माउंट आपको देखने को मिल जाता है। अब हम बात करें यहाँ पे इसके स्प्लिटर की, तो स्प्लिटर इसके साथ में आपको मिलता है, जो कि आपके मोबाइल में अगर आप यूज़ करेंगे तो काफ़ी काम आएगा। तो हम यहाँ पे बात करें हमारे माइक्रोफोन की क्वालिटी की, तो क्वालिटी जो है माइक्रोफोन की काफ़ी बढ़िया है यहाँ पे, और इसका बिल्ड भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे मेटल बिल्ड आपको देखने को मिल जाता है और इसका मैश भी काफ़ी मुझे अच्छा लगा। और नीचे की साइड में आपको एक्सएलआर लगाने के लिए पोर्ट मिल जाएगा और यहाँ पे आपको TechBlaze और BM-800 लिखा देखने को मिल जाता है। तो चलिए सेटअप करते हैं हमारे माइक्रोफोन को। तो इसको सेटअप करना काफ़ी इजी है, आपको टेबल क्लैंप को लेना है और अपनी टेबल में कुछ इस तरीके से इसको लगा देना है काफ़ी टाइटली, जिससे यहाँ पे कोई भी मूवमेंट ना हो। फिर आपको यहाँ पे सिंपली आपके माइक्रोफोन को जो है वो इसमें अटैच करना है। अटैच करने के लिए आपको यहाँ पे इस टाइप का कुछ डॉक मिल जाएगा, उसको आपको यहाँ पे इस तरीके से जो है वो लगा देना है और काफ़ी आसानी से यहाँ पे लग जाता है, कोई भी इशू नहीं आता है। आप उसको जो है वो थोड़ा सा ढीला कर देंगे एक बार और उसको रख देंगे और उसके बाद उसको आपको इसको टाइट कर देना है सिंपली, और ये काफ़ी आसानी से यहाँ पे लग जाता है।
तो हमारी बूम आर्म यहाँ पे लग चुकी है और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे मैंने इसको इंस्टॉल कर रखा है और काफ़ी स्टडी यहाँ पे ये आपको देखने को मिल जाता है। अब हम बात करें आपको इसको mic को इसमें कैसे अटैच करना है, तो सबसे पहले आपको इसमें शॉक माउंट को जो है वो लगा लेना है कुछ इस टाइप से। उसके बाद माइक्रोफोन आसानी से इसके अंदर स्लाइड हो जाएगी, जो कि यहाँ पर काफ़ी अच्छी बात है। आपको कोई भी एक्स्ट्रा स्टेप्स नहीं लेने हैं और यहाँ पर ये काफ़ी आसानी से सेटअप हो जाता है इसमें। उसके बाद हम बात करें इसके पॉप फिल्टर की, तो पॉप फिल्टर को भी लगाना बहुत ही आसान है। इसमें भी आपको क्लैंप मिल जाता है, तो आप इसको अलग अलग पोजीशन पे लगा सकते हैं। बट यहाँ पे तो मैं लगाऊंगा इसको माइक्रोफोन के एकदम पास में, क्योंकि मेरे लिए वहाँ पे अच्छी तरीके से वर्क करता है और मुझे कोई भी इशू नहीं होता। बट आप अपने हिसाब से इसको लगा सकते हैं और एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं इसके कनेक्शंस की। तो कनेक्शंस जो हैं वो काफ़ी इजी हैं। आपको एक्सएलआर केबल को जो है वो लेना है और डायरेक्टली लगा देना है इसके mic के नीचे। तो अगर आप यहाँ पे चाहें तो आप Phantom Power भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप Phantom Power यूज़ करेंगे तो आपको साउंड आउटपुट जो है वो काफ़ी अच्छा मिलेगा। विदाउट उसके जो है थोड़ा लो साउंड आउटपुट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो Phantom Power सप्लाई का वीडियो बहुत ही जल्दी आने वाला है इस चैनल पर, उसके लिए आप कर लो सब्सक्राइब इस चैनल को। तो यहाँ पर हम इसको टेस्ट करेंगे आज विदाउट Phantom Power सप्लाई के। तो यहाँ पर आप उस हिसाब से इसको जज कर सकते हैं, क्योंकि मैं Phantom Power सप्लाई अभी नहीं है मेरे पास, तो मैं Phantom Power सप्लाई को यहाँ पे ऑर्डर करता हूँ और फिर उसके बाद एक वीडियो जो है उसमें हम इसका करेंगे प्रॉपर कंपैरिजन। तो अब हम बात करते हैं इसके वॉइस क्वालिटी की। तो अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हो ये रिकॉर्ड हो रहा है मेरे बोया के माइक्रोफोन से, जो थोड़ा एक्सपेंसिव कंडेंसर माइक्रोफोन है। बट यहाँ पे अब जो आप ऑडियो सुनेंगे वो रिकॉर्ड होगा BM-800 से विदाउट Phantom Power सप्लाई के।
तो अब जो आप ऑडियो सुन रहे हैं वो रिकॉर्ड हो रहा है BM-800 से बिना किसी पॉप फिल्टर के या फिर यहाँ पे विंड स्क्रीन के। तो अब मैं इसमें लगाऊंगा विंड स्क्रीन और फिर देखते हैं कि आपको इसमें साउंड में क्या डिफरेंस मिलता है। तो अब यहाँ पे हमारे माइक्रोफोन में जो है वो विंड स्क्रीन लग चुकी है और आप देख सकते हैं जो है वो इसमें आपको आवाज़ जो है वो काफ़ी क्लियर आ रही होगी पहले से। तो अब मैं इसमें लगाता हूँ पॉप फिल्टर को और फिर देखते हैं कि यहाँ पे क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। तो अब यहाँ पे मैंने पॉप फिल्टर को जो है वो लगा लिया है और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वॉइस जो है वो काफ़ी क्लियर आती है इस माइक्रोफोन से, बट आउटपुट जो है वो थोड़ा लो है विदाउट Phantom Power सप्लाई के। तो अगले वीडियो में हम अनबॉक्स करेंगे एक Phantom Power सप्लाई को, जो कि मैंने ऑर्डर कर दी है अमेज़न से। तो उसके लिए कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब।
तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट में बता दो कि आपको इस वीडियो में क्या अच्छा लगा, और अगर आपको ऐसी वीडियोस देखने हैं तो सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को और लाइक कर दो इस वीडियो को। तो गाइज़ मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।